आज आपको पढ़ाई की एक ऐसी टेक्निक बताने जा रहा हूँ, जिसके बाद में आप ये नहीं कहोगे कि पढ़ाई में मन नहीं लग रहा, याद नहीं होता कुछ, विषय से भटक जाता हूँ, बड़ा टेंशन में रहता हूँ, पढ़ता बहुत हूँ पर याद नहीं होता। तो दोस्तों, सबसे बड़ा कारण है, भगवान ने जो बुद्धि दी है, सबकी बुद्धि एक जैसी है। ये विश्वास करो खुद पे और फिर तैयारी शुरू करो। तो सबसे पहले अगर आप पढ़ाई करना चाहते हो तो मन में दृढ़ इच्छा शक्ति रखिए कि हाँ मैं पढ़ सकता हूँ। पहला आपके लिए यही फॉर्मूला है, खुद पे विश्वास रखो। आप ये सोचो कि भाई आप कम क्यों हो, भगवान ने सबको बनाया है, मानव शरीर एक जैसा है, यादाश्त कुछ चीज़ों को छोड़ दे तो लगभग सबकी एक जैसी, तो खुद पे विश्वास करो। आप ये सोचो जो ब्रह्मांड भगवान ने बनाया उसका बाकी हिस्सा है, वैसे ही हिस्सा मैं हूं, खुद पर विश्वास कीजिए। पहला पॉइंट। दूसरे पॉइंट के अंदर आप अगर पढ़ाई करना चाहते हैं तो कमरे में खुद को बंद कर दीजिए, किसी तरीके का बाहरी कोई भटकाव नहीं हो, घर की समस्या, परिवार की समस्या, या आपका कोई किसी के प्रति अटैचमेंट, कोई झुकाव, मन की कोई शिकायत, सब बातों को एक सेकंड के लिए भूल जाइए और बंद कमरे के अंदर आप तैयारी शुरू कर दीजिए, जहां किसी तरीके का शोर नहीं हो, कोई आवाज़ नहीं हो, कमरे के अंदर शांत माहौल होना बहुत ज़्यादा जरूरी। दूसरी बात हो गई ये। तीसरी बात आप के लिए ज़रूरी है कि आप बंद कमरे के अंदर बार बार उठे नहीं, जो भी आपको पेन चाहिए, कॉपी चाहिए या जो मटेरियल चाहिए, एक बार उस रूम के अंदर रख लीजिए ताकि आपको बार बार जाना नहीं पड़े। चौथा पॉइंट, अब आप तय कीजिए कि आज आपको कौन सा टॉपिक पढ़ना है। तो तय करने के बाद में उस टॉपिक को ध्यान से पढ़िए, ध्यान से पढ़िए, बाद के अंदर सोचिए कि मैंने क्या पढ़ा है, फिर सोचो कितना याद रहा है, फिर उस टॉपिक पे आप बोलो कि भाई मेरे को इतना याद हो गया है, फिर उसके शॉर्ट के अंदर नोट्स बना लो। फिर कोई भी मित्र, या तो अगर मित्र है आपके पास में, जब भी शाम को आप मिले या दूसरे दिन आपको मिले, अगर दोस्त नहीं मिल रहा है तो आप ऐसा कीजिए कि किसी दीवार को ही सुना दीजिए। तो होगा क्या, पशुओं का जुगाली तंत्र है, साइंस के विद्यार्थी जानते हैं कि पशुओं का पाचन तंत्र बहुत अच्छा रहता है दोस्तों, कारण क्या है, जुगाली कर देते हैं। तो आपने जो पढ़ा है आप बोल दीजिए, स्थायी स्मृति के अंदर चला जाएगा। हो गया। अब एक पॉइंट और मैं बताऊंगा दोस्तों कि आपने जो पढ़ा है, है ना, उसके नोट्स बनाए, आपने सोचा, जब आप पढ़ रहे होते हैं और आपने पढ़ लिया टॉपिक, तो फिर इसको आपको कोरिलेटेड करो, क्यों, क्या, किस लिए, एक जिज्ञासु की तरह आपके मन में जिज्ञासा होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि किताब में लिखा हुआ है पढ़ लिया आपने, नहीं, आप सोचो इसको कैसे जोड़ सकते हैं, और चीज़ों से कैसे जोड़ सकते हैं, और तथ्य से कैसे जोड़ सकते हैं, उसमें थोड़ी सी रुचि विकसित करो। फिर आप देखो, जैसे फिल्मों के बारे में, क्रिकेट के बारे में आपको इतनी ज़्यादा जानकारी है, तो फिर उतनी ही जानकारी आपको विषय पर हो जाएगी, बस थोड़ी सी रुचि विकसित करो।
अब मैं आपको एक उदाहरण देकर के बताता हूँ। आप चाहे साइंस के विद्यार्थी हो, चाहे आर्ट्स के विद्यार्थी हो, और मेरा दावा है अगर आप साइंस के भी विद्यार्थी और कॉमर्स के भी विद्यार्थी हो तो मैं आपको याद करने का तरीका बताता हूँ। जैसे पॉलिटिकल साइंस के अंदर एक टॉपिक है व्यवहारवाद। ये मान के चले आपको कुछ नहीं आ रहा, व्यवहारवादी है, एक विचारधारा है 1930 के अंदर हर्बर्ट साइमन वाल्डो की विचारधारा है। उन्होंने कहा कि प्राचीन काल के अंदर या पुरानी जो विचारधाराएँ हैं उनके अंदर मानव को फोकस नहीं किया गया, तो मानव व्यवहार का अध्ययन होना चाहिए और मानव व्यवहार का वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन करो। तो व्यवहारवाद क्या करता है, विज्ञान की वकालत करता है। वो कहता है वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन करो, मानव व्यवहार का अध्ययन करो और बड़ी बड़ी इकाइयों के बजाय टुकड़ों में बांट लो, टुकड़ों में बांट करके अध्ययन करो। फिर उन्होंने कहा क्या होना चाहिए की बजाय क्या है पर जोर दो। अब ये व्यवहारवाद की चार बातें हैं, देखो आपको याद हो गई होगी कि मानव व्यवहार का अध्ययन करो और वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन करो और माइक्रो अध्ययन करो और क्या होना चाहिए की बजाय क्या है पर जोर दो। याद हो गया? नहीं होता तो ऐसे आप और सोचो कि हाँ सर ने क्या पढ़ाया था कि मानव व्यवहार का अध्ययन करना है, वैज्ञानिक तरीके से करना है, और दो ही पॉइंट आए याद। फिर आप सोचो कि सर ने क्या बताया था, वापस किताब देखो तो मानव व्यवहार का अध्ययन करना है सर, ओके सर पहला पॉइंट। दूसरा कि वैज्ञानिक तरीके से करना है, फिर याद नहीं आ रहे तो फिर वापस देखो दो ही पॉइंट क्यों है, तो मतलब रुचि विकसित करो। आपको दो पॉइंट ये तो क्लियर हो गया कि भाई दिमाग ये काम नहीं कर रहा, दो ही पॉइंट याद हो रहे हैं, तो आप सोचो कि दो ही याद क्यों हो रहे हैं, बाकी दो क्यों नहीं याद हो रहे हैं, तो फिर वापस लिखो। तो याद होना कोई एक बहुत ही जटिल प्रक्रिया नहीं है, बहुत सरल है। आप रुचि विकसित करो और आप देखना दोस्तों, जो आप एक साल में पढ़ते हो, अगर इतनी रुचि के साथ में पढ़ोगे ना तो वो पाठ्यक्रम आप देखना एक महीने के अंदर पूरा का पूरा पाठ्यक्रम आप याद करके रख दोगे। और आप अपने पापा से कहोगे कि पापा ये अंग्रेजी व्याकरण है, ये हिंदी व्याकरण है, ये मेरे सब्जेक्ट है और जो आपकी मर्जी है वो पूछ लो। और आपका कोई दोस्त आए और वो कहे कि मैं नोट्स ले जाऊं, तो उस दोस्त को कॉन्फिडेंस के साथ में कहो, विश्वास के साथ में कहो कि ये नोट्स मैंने हाथ से बनाए हैं, ये नोट्स मेरे दिमाग के अंदर यहाँ है और जब तक मैं जिंदा हूँ तब तक मुझे किसी नोट्स की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों ये जो कॉन्फिडेंस आएगा, ये पढ़ाई का तरीका आएगा, तब आप बहुत अच्छे अंक ले पाओगे, खुद का मनोबल बढ़ेगा, घर परिवार में मनोबल बढ़ेगा। तो इस तरीके से तैयारी कीजिए। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप अपनी प्रतिक्रिया देकर के मुझे बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा और आप किस टॉपिक पर किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और रणनीति संबंध में मेरे क्या सुझाव चाहते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।